हेलो फ्रेंड, मैं विजया आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel gardening skill with Vijaya में। दोस्तों, आपने मेरे वीडियोस में देखा ही होगा कि मेरे गुलदाउदी के फूल कितने ही खूबसूरत खिले थे। लगभग डेढ़ से दो महीना हो रहे हैं, कुछ प्लांट्स को डेढ़ महीना हो रहे हैं, कुछ प्लांट को खिले हुए दो महीना हो रहे हैं। अब देखिए इनके फ्लावर्स ख़राब हो गए हैं। अब इन फ्लावर्स का हम क्या करें, कैसे करें, और इन्हें इनमें से कुछ अभी अच्छे भी हैं, लेकिन दोस्तों इन्हें जो है अब हमें हटा देना है अपने गार्डन से। आप कहेंगे क्यों? क्योंकि देखने में ये अभी भी खूबसूरत लग रहे हैं। ऐसा नहीं है कि एकदम से बेकार हो गए, कुछ ज़्यादा फेड हुए हैं और कुछ कम हुए हैं। दोस्तों ये वाला मेरा जो है पॉट देखिए, इसमें लगभग जो है सात से आठ सौ से ज़्यादा ही फूल आए थे और पूरा गमला देखिए भरा हुआ है। इतना ज़्यादा घना है कि इसमें इधर से धूप, रोशनी, हवा नहीं आर पार जा सकती है। तो दोस्तों इस एक तरह से जो है एक गुफा जैसा, एक शेल्टर जैसा ये हो गया है, जिसमें कि अब शेल्टर है तो इसमें कुछ ना कुछ रहेगा ही। दोस्तों इनके फ्लावर्स भी हमारे छोटे-छोटे एफिड्स होते हैं, माइट्स होते हैं, उनके लिए एक शेल्टर के लिए होम की तरह काम करने लगते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला काम हमें क्या करना है, पहले हमें अपने प्लांट को चेक करना है। दोस्तों अभी तो मेरे किसी प्लांट में, जहाँ तक है मैंने दो से चार दिन पहले चेक किया था, किसी में ब्लैक माइट्स या येलो माइट्स का जो है इफ़ेक्ट नहीं दिखा, लेकिन फिर भी अभी आइए चलते हैं, देखते हैं। देखते हैं ये इन फूलों के बीच में भी जो है हमारे ब्लैक माइट्स रहने लगते हैं। तो दोस्तों अगर ये हमारे गार्डन में आ जाते हैं तो हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या जो है हो जाती है, क्योंकि ये पनपते तो इसमें हैं लेकिन पूरे गार्डन को अपनी चपेट में ले लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ब्लैक माइट्स का थोड़ा-थोड़ा अटैक लग रहा है। तो दोस्तों अगर हम अपने गार्डन में इन फ्लावर प्लांट, इन्हीं फ्लावर प्लांटों को यानी गुलदाउदी के फ्लावर प्लांट को अगर अपने जो है गार्डन में रखेंगे तो उनमें इसी तरह के एफिड्स और माइट्स जो है लगातार जो है पनपने लगेंगे, जिससे कि जो है हमारे गार्डन में और भी जगह जो है ये एफिड्स और माइट्स दूसरे पौधों को भी प्रभावित कर लेंगे, जिससे कि हमारे गार्डन में जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी। दोस्तों चलिए मैं अब जो है इन गुलदाउदी के पौधों को हमें क्या करना है, आखिर अगर इन्हें रखना नहीं है तो क्या करना है। तो दोस्तों गुलदाउदी का जो पौधा होता है, इसमें एक बार फूल खिलने के बाद डेढ़ से दो महीने तक बहुत अच्छे फ्लावर रहते हैं। तो अब इन पौधों को जो है हम क्या करेंगे, इन पौधों को काट कर इनसे जो है इनको जो है अगर एफिड्स और माइट पर का प्रयोग जो है हमारे यहाँ जो है अटैक ना हुआ हो तो हमें कुछ और भी करना है। देखिए एक कटर की सहायता से कैसे मैं अपने प्लांट्स को काट ले रही हूँ और पूरी तरह से चेक कर लेना है। अगर हमारे पौधे में बिल्कुल भी कुछ नहीं है तब मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ कि हमें करना क्या है। ये देखिए एक शार्प कटर की सहायता से कैसे मैंने जो है अपने प्लांट्स की कटिंग शुरू कर दी है। नीचे जो है दो से तीन इंच तक छोड़ देना है ताकि जो है ये पौधा अगर हमें इन्हें रखना है अपने गार्डन में, क्योंकि इन्हें इन्हें अगर हम सेव कर लेते हैं और धूप फर्टिलाइज करके धूप वाली जगह में रख देते हैं तो नेक्स्ट ईयर के लिए हमारे पास जो है गुलदाउदी के ढेर सारी कटिंग लेने के लिए मदर प्लांट तैयार रहेगा। तो अब हम देखते हैं ये पूरा प्लांट देखिए लगभग कट गया है और आप देख सकते हैं कितना घना घना प्लांट था। एक ही प्लांट्स में इतनी सारी जो है बर्ड्स आई थी और बहुत ज़्यादा हेल्दी ये खिला था, इतना ज़्यादा हेल्दी ये पौधा था। मैं आप सभी से बता नहीं सकती कि बहुत ही इसने मुझे हमारे गार्डन में फ्लावर्स दिया है। इसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, तो ये जो हमारे गुलदाउदी के प्लांट्स हैं, अगर इसमें एफिड्स वगैरह का जो है अटैक हुआ हो तो हमें इन्हें बाहर हटा देना है। और अगर नहीं हुआ है, हमारा प्लांट्स बहुत अच्छा है, तो अब मैं आपको बताऊंगी क्या करना है। सबसे पहले जो है हम अपने प्लांट्स के छोटे-छोटे टुकड़े जो है किसी शार्प जो है रखेंगे हम, इसी या कटर की सहायता से छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे। अगर हमारे पास ज़मीन है तो हमें गड्ढा खोद कर जो है उसमें डाल देना है, ताकि गुलदाउदी की हमें इन्हीं पत्तियों, इनकी पत्तियों को हमें बहुत सारी अच्छी खाद मिल जाए, जो कि हमारे बाद में गार्डन में इस्तेमाल आएगी और बाद के पौधों में हमारे बहुत ही खूबसूरत हेल्दी तैयार होंगे इसकी खाद पाकर। दोस्तों इसकी खाद में कुछ एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं, मेडिसिनल गुण होते हैं, जिससे कि हमारे गार्डन को इसकी खाद का बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों ये भी हम कर सकते हैं अगर हमारे पास ज़मीन है। हमारे पास ज़मीन नहीं है तो कुछ चीज़ें हम कर सकते हैं जो मैं आप सभी के को बताती हूँ। सबसे पहले जो है हमें क्या करना है, अपने जो हमारे प्लांट्स हैं जो अभी कट हुए हैं, इनकी स्टेम को एक किसी शार्प जो है टूल्स की सहायता से, जैसे मेरे यहाँ तो बहुत बड़ा चाकू है, उसकी सहायता से मैं रखती हूँ और जो है काट लेती हूँ छोटे छोटे टुकड़ों। इन्हीं टुकड़ों को जो है हम कट्टों में या बोरियों में भर देंगे और फिर उन्हें किसी छाँव वाली जगह पे हम रख देते हैं। फिर उसमें जो है मैं थोड़ा जो है जल्दी से डिकम्पोस्ट हो, इसके लिए जो है थोड़ा गुड़ का पानी और छाछ के पानी का प्रयोग करती हूँ, बार बार उन्हें डालती हूँ, तो वो बहुत अच्छी तरीके से जो है जल्दी से जल्दी दो से तीन महीने में डिकम्पोस्ट होकर बहुत ही हेल्दी ऑर्गेनिक खाद हमारे गार्डन के लिए तैयार हो जाती है। अब दोस्तों, अब इसके बाद जो है अगर एफिड्स और माइट का प्रयोग अटैक हुआ है तो बिल्कुल ही इन्हें जो है अपने घर से बाहर दूर हटा दीजिए ताकि आपके गार्डन में ये बाहर नहीं, बार बार नहीं आए। अब देखिए, मैं आप सभी को बता रही हूँ कि कैसे हम अपने इन्हीं प्लांट्स को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर जो है प्रयोग करेंगे। ये आप देखिए वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे मैंने इसको जो है छोटे टुकड़ों में काटा है, जो कि बहुत आसानी से डिकम्पोस्ट हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और दिखाती हूँ विथ रिजल्ट। ये मेरा आप जो कंटेनर देख रहे हैं, ये लास्ट ईयर की मैंने पूरी अब मेरे गार्डन में जितनी गुलदाउदी हुई थी और उस समय जितने पौधे जो है हमारे वो हुए थे, तो मैंने दो से तीन इंच नीचे मिट्टी की लेयर डाली थी। उसके बाद मैंने पूरा जो है जितनी भी कटिंग हुई इसी तरह से आज जैसा कि आपने वीडियो में देखा छोटे छोटे टुकड़े करके इसी में डंप करती गई और जब मेरे गार्डन का पूरा सही चीज़ें इसी में डंप कर दी तो मैंने फिर ऊपर से मिट्टी की चार से पाँच इंच की लेयर डाल दी और फिर मैं इसमें अपने पौधे जो है लगा दी हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें गेंदा लगाया है, ये सीज़न ऑफ होगा तो मैं गेंदे को बिल्कुल से ऊपर से हटा लूँगी और नीचे जितनी हरी खाद है उनको निकाल कर अपने गार्डन में इस्तेमाल करूँगी। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो और वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी, अगर आपको मेरी द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियोस मेरे आपको अच्छे लगते तो इन्हें लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Bye bye.